अमिकापूर के गान्थी स्टेडियम में आयोजित संभाग इस्तरीय ओलम्पिक खेल कूद प्रतियोगिता से उपमुखे मंत्री ने दूरी बना ली है जिसे लेकर उपमुखे मंत्री टीयस सिहदेव जीला प्रशासन से बेहद नराज हुए हैं इस मामले में डिप्टी सेम टेयस सिहदेव ने कहा कि मान सम्मान से समझाता नहीं हो सकता एक तो मेरे को जानकारी नहीं थी मुक्यतिती के रूप में मेरा भी नाम था और उसके लिए आभार भी है लेकिन मुझसे ना तो चर्चा हुई थी ना मुझे जानकारी थी और प्रोटोकॉल का एक हिसाब से जो पालन हो रहा है ऐसे बार बार मैंने अपने तरफ से संदेश भी जिला प्रसाशन को भेजा है कि प्रोटोकॉल का कौन सीनियर है कौन जुनियर है किसका क्या प्रोटोकॉल है उसको ध्यान में रखके नाम में करम चपना चाहिए लेकिन वो लगातार चूक उसमें होती चली जा रही है ऐसे चोटी बात है लेकिन हम लोग रोज उसको सुनते हैं रोज हम लोग को कारे करता कहते हैं हमारा अपमान हो रहा है आप हमारी अगवाँ हैं आप अब नाम के लिए मंत्री हैं विधायक हैं उब मुखे मंत्री हो गए लेकिन हम लोग के मान सम्मान का क्या हो रहा है तो अनेकों बार बोलने के बात भी अगर प्रसाशन इस तरह ध्यान नहीं दे सकता है तो फिर ये मजबूरी हो जाती है कि ऐसे कारे करमों से अपने को दूर रखना पड़ जाता है कि पोई सम्मान से कोई समझ जहाता किसी वक्त नहीं हो सकता और एक बार बोला, दो बार बोला, दस बार बोला, खबर भीजा, जिम्मेधारी से बात की फिर भी अगर उसका कोई असर नहीं पड़ता तो फिर हम लोग इतने पंड़ गैर सम्मान वाले लोग नहीं है कौन सभापती है उसका नाम किस क्रम में है और जिनका प्रोटोकॉल में कहीं हवाले ही नहीं है, उन लोग किस क्रम में रखे जा रहे हैं, तो ये ध्यान आपको देना ही होगा, ऐसा नहीं चल सकता कि भलमंद सहात में चलिए सब ठीक है, सब ठीक, मेरे लिए तो कोई इसका फ आपके मन में सम्मान देखिए लिया नहीं जा सकता। सम्मान कोई देगा तो वो सम्मान होता है। अगर मन में आपके लिए किसी के लिए कोई जगह नहीं है, कोई सम्मान नहीं है, तो फिर यह हम ले नहीं सकते। कारवाई करके हमको सम्मान बिल्कुल नहीं चाहिए अगर आपके मन में है तो दीजे नहीं है तो जैराम जी तो मैं कुछ नहीं कहना चाहता लेकिन समझदारी होनी चाहिए परिपक्वता होनी चाहिए समवेधन शीलता होनी चाहिए और अगर वो नहीं है तो फिर एक सीमा के बार हम लोग अपने कार्य करताओं का अपमान लगातार नहीं से देख सकते हैं